डीजीपी का पद पुलिस विभाग का एक बहुत बड़ा पद होता है। ये पद केवल एक आईपीएस किया हुआ व्यक्ति ही इस पद के लिए योग्य होते हैं, इसलिए ये पुलिस विभाग में एक सामान्य पद है। एक डीजीपी को अपने क्षेत्र में बहुत से अधिकार प्राप्त होते हैं। वो अपने अधिकारों का प्रयोग करके अपने क्षेत्र की कानून व्यवस्था को देखते हैं। डीजीपी को हिंदी में पुलिस महानिदेशक कहते हैं। पुलिस विभाग का ये अंतिम और शीर्ष पद होता है। इस विभाग में डीजीपी से बड़ा कोई पद नहीं होता है। प्रत्येक राज्य में केवल एक या सबसे अधिक चार ऐसे पद होते हैं। सभी डीजीपी भारतीय पुलिस सेवा यानी आईपीएस के अधिकारी होते हैं। डीजीपी का full form director general of police होता है। डीजीपी को हिंदी में पुलिस महानिदेशक कहते हैं। ये किसी भी राज्य का सबसे बड़ा पुलिस विभाग का अधिकारी होते हैं, जिसका चुनाव भारतीय पुलिस सेवा यानी आईपीएस की परीक्षा द्वारा किया जाता है। राज्य में इसे कैबिनेट मंत्री के बराबर का दर्जा प्राप्त होता है। डीजीपी बनना कोई आसान कार्य नहीं होता है। इस पद को प्राप्त करने के लिए कठिन मेहनत और कठिन परीक्षाओं से गुजरने के बाद ही इस पद की प्राप्ति होती है। ये पद पुलिस विभाग के सर्वोच्च पदों में से एक होता है, जिसे प्राप्त करने के लिए आईपीएस की परीक्षा से गुजरना जरूरी होता है। सर्वप्रथम आपको उप पुलिस अधीक्षक यानी डीएसपी बनाया पद पर नियुक्त किया जाता है। इसके बाद आपको अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक यानी एएसपी पद पर कार्य करना होता है। फिर पुलिस अधीक्षक यानी एसपी पद की जिम्मेदारी संभालनी होती है। इसके बाद वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक यानी एसएसपी पर तैनात की जाती है। इसके बाद आपको पुलिस महानिरीक्षक यानी डीआईजीपी नियुक्त किया जाएगा और पुलिस महानिरीक्षक यानी आईजीपी बन जाओगे। इसके बाद अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक यानी एडीजीपी का पद का कार्यभार सौंपा जाता है। फिर अब अंत में आपको पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी पद पर तैनात किया जाता है। पुलिस विभाग का ये अंतिम पद होता है, इसलिए ये पद आसान नहीं होता है। बहुत अधिक मेहनत करने के बाद ही इस पद को प्राप्त कर पाएंगे। डीजीपी बनने के लिए आपको यूपीएससी यानी कि संघ लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित कराई जाने वाली सिविल सर्विस की परीक्षा में भाग लेना होता है। यदि आप इस परीक्षा में पास हो जाते हैं तो आप आईपीएस अधिकारी बन जाते हैं और फिर प्रमोशन के बाद आप डीजीपी यानी कि पुलिस महानिदेशक पद पर पहुंच सकते हैं। यूपीएससी यानी कि संघ लोक सेवा आयोग के एग्जाम देने के लिए आपको कम से कम ग्रेजुएट पास होना ज़रूरी होता है। यदि आपकी एजुकेशनल योग्यता कम है तो आप इस पद के लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे। डीजीपी पद की परीक्षा के लिए आयु सीमा 21 वर्ष से 32 वर्ष तक निर्धारित की गई है।
अतिरिक्त वर्ग को नियमानुसार छूट प्रदान की जाती है। सातवें वेतन आयोग के बाद पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी की सैलरी छप्पन हजार से दो लाख पच्चीस हजार रुपये प्लस ग्रेड पे प्रति महीने तक प्रदान की जाती है। डीजीपी का मुख्य रूप से कार्य जिस राज्य में तैनात होते हैं उस राज्य में शांति व्यवस्था बनाए रखना होता है। प्रदेश के सभी जिलों में कानून व्यवस्था को नियंत्रण में रखना होता है। राज्य सरकार के साथ प्रदेश में मिलकर राज्य के कार्यों को आगे बढ़ाना होता है। राज्य के पूरी पुलिस डिपार्टमेंट को अपने नियंत्रण में रखने के साथ साथ पुलिस कर्मियों को जिलेवार प्रबंधन करने की जिम्मेदारी एक डीजीपी के अनुसार किया जाता है।
I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।